हेलो फ्रेंड्स, मैं आज क्वेश्चन नंबर टू ऑनवर्ड्स कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगी। तो क्वेश्चन नंबर टू है, find the HCF of the following numbers by prime factorisation method. Prime factorisation method मैं जब एक्सप्लेन की थी, hcf समझाई थी, अभी उस मेथड का यूज़ करके हम लोग hcf ये जो क्वेश्चंस दिए गए हैं इन क्वेश्चंस में hcf निकालेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है 76 और 28 का hcf निकालना है बाय प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड। मैं इसको ऑलरेडी सॉल्व कर चुकी हूँ। जो पेन में लिखा गया है ऐसे स्टेप वाइज इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। मैं अभी पेंसिल से जो आप लोगों को बताएंगे वो बस एक्सप्लेनेशन है। तो 76 देखिए, यहाँ पे सिक्स वंस प्लेस में है, तो ये नंबर टू के साथ डिविजिबल है। टू के साथ जब हम 76 को डिवाइड करते हैं, टू थ्री जा सिक्स, माइनस करने से वन, ये सिक्स नीचे आएगा सिक्सटीन, तो टू एट जा सिक्सटीन, माइनस करने से ज़ीरो, तो आंसर होगा थर्टी एट। अभी थर्टी एट में वंस प्लेस में एट है, तो ये नंबर टू के साथ डिविजिबल है। तो थर्टी एट को जब हम लोग टू के साथ डिवाइड करते हैं, टू वन जा टू, माइनस करने से वन, एट नीचे आएगा, टू नाइन जा एटीन, माइनस करने से ज़ीरो, तो two thirty eight divided by two nineteen है। अभी नाइनटीन एक प्राइम नंबर है, वो नाइनटीन के साथ ही डिविजिबल है, तो नाइनटीन डिवाइडेड बाय नाइनटीन वन है। तो इसका prime factorisation two into two into nineteen है। नेक्स्ट है ट्वेंटी एट, यहाँ वंस प्लेस में एट है, तो ये नंबर टू के साथ डिविजिबल है। तो टू के साथ जब करते हैं तो ट्वेंटी एट डिवाइडेड बाई टू करने से टू वन या टू, माइनस करने से ये ज़ीरो, तो एट नीचे आएगा, टू फोर या एट। अब ऐसे भी कर सकते हैं, नहीं तो जैसे मल्टीप्लिकेशन टेबल में होता है two into fourteen equal to twenty eight, वैसे भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे फोर्टीन आएगा, फिर टू के साथ डिवाइड करेंगे, फोर्टीन डिवाइडेड बाई टू सेवन, फिर सेवन एक प्राइम नंबर है तो सेवन सेवन के साथ ही डिवाइड हो सकता है, तो सेवन डिवाइडेड बाई सेवन वन, तो इसका प्राइम फैक्टरेशन है two into two into seven, twenty eight का ये प्राइम फैक्टरेशन है, सेवेंटी सिक्स का ये प्राइम फैक्टरेशन है। अभी हम लोग कॉमन फैक्टर्स चूज़ करेंगे, तो इस केस में दोनों, दोनों केसेस में यहाँ पे टू है, यहाँ पर भी टू है, बाकी नाइनटीन और सेवन दोनों जगह नहीं है, इसलिए दो बार टू को हम लोग कॉमन फैक्टर्स के तरह लेंगे। तो common factors of seventy six and twenty two, comma देके टू लिखेंगे। फिर hcf of seventy six and twenty eight equal to, ये दोनों को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो two into two equal to four. तो hcf of seventy six and twenty eight four है। नेक्स्ट है ट्वेंटी फोर, सिक्सटीन और थर्टी सिक्स का hcf हमें प्राइम फैक्टराइजेशन से निकालना है। तो ट्वेंटी फोर में देखिए यहाँ वंस प्लेस में फोर है तो ये टू के साथ डिविजिबल है, तो twenty four divided by two twelve है। यहाँ देखिए ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई टू जब हम लोग करते हैं टू वन जा टू माइनस करने से ज़ीरो, तो फोर नीचे आएगा, टू टू जा फोर माइनस करने से ज़ीरो, तो ट्वेल्व। अभी ट्वेल्व को भी टू के साथ डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि ट्वेल्व में वंस प्लेस में टू है तो ये टू के साथ डिविजिबल है, तो twelve divided by two six, six two के साथ डिविजिबल है, सिक्स डिवाइडेड बाई टू थ्री। अभी थ्री एक प्राइम नंबर है, वो थ्री के साथ डिविजिबल है, तो थ्री डिवाइडेड बाई थ्री वन। तो ट्वेंटी फोर का prime factorisation two into two into two into three ऐसे। नेक्स्ट है सिक्सटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालना है, तो सिक्सटीन टू के साथ डिविजिबल है, एक इवन नंबर है और वंस प्लेस में सिक्स है, तो सिक्सटीन डिवाइडेड बाई टू एट। फिर अभी एट को टू के साथ डिवाइड करेंगे, एट डिवाइडेड बाई टू फोर। अभी फोर को टू के साथ डिवाइड करेंगे, फोर डिवाइडेड बाई टू टू। फिर अभी यहाँ पे टू एक प्राइम नंबर है तो टू डिवाइडेड बाई टू करने से हमें वन मिलता है। तो इसका प्राइम फैक्टराइजेशन है two into two into two into two, यानी टू को हम लोग चार बार मल्टीप्लाई करने से हमें सिक्सटीन मिलता है। अभी थर्टी सिक्स का देखेंगे, थर्टी सिक्स के वंस प्लेस में सिक्स है तो थर्टी सिक्स भी टू के साथ डिविजिबल है, तो थर्टी सिक्स को टू के साथ डिवाइड करेंगे। यहाँ देखिए थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई टू करने से टू वन जा टू माइनस करने से वन, फिर सिक्स नीचे आएगा, टू एट जा सिक्सटीन माइनस करने से ज़ीरो, तो एटीन आएगा। थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई टू करने से एटीन, तो एटीन को भी टू से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं क्योंकि एटीन एक इवन नंबर है और इसके वंस प्लेस में भी एट है तो eighteen divided by two nine, nine अभी थ्री के साथ डिवाइड हो सकता है तो nine divided by three three, फिर थ्री एक प्राइम नंबर है वो ओनली थ्री के साथ डिवाइड हो पाएगा तो three divided by three one. तो थर्टी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन है two into two into three into three. तो यहाँ पे मैं लिखी हूँ two into two into three into three और यहाँ पे ट्वेंटी फोर का प्राइम फैक्टराइजेशन और यहाँ पे सिक्सटीन का प्राइम फैक्टराइजेशन। अभी इनमें से हम लोग कॉमन फैक्टर्स चूज़ करेंगे। तो यहाँ पे देखिए टू एवरी केस में बहुत सारा है, तो पहले हम लोग जहाँ पर मिनिमम नंबर ऑफ टूज़ है उसको कंपेयर करेंगे बाकी नंबर के साथ। तो यहाँ दो टू है तो हम लोग इसके साथ जब कंपेयर करते हैं हमें दो टू मिल रहे हैं, इसके साथ भी दो टू मिल रहे हैं, तो ये दो टू कॉमन है एवरी केस में। तो अभी टू के बारे में हम लोग आगे कुछ नहीं करेंगे क्योंकि टू को हम लोग कंपेयर कर चुके हैं। अभी थ्री को देखेंगे तो थ्री यहाँ पे एक बार है, यहाँ पे बिल्कुल नहीं है और यहाँ पे दो बार है, तो थ्री भी हमारा कॉमन फैक्टर में नहीं है। तो कॉमन फैक्टर अब twenty four, sixteen and thirty six दो बार टू है, तो hcf इसका two into two equal to four है। तो एक ट्रिक यहाँ पे आप ध्यान दीजिए कि जब आप प्राइम फैक्टरेशन लिखते हैं नंबर्स का, तो अगर बहुत सारा, बहुत सारे बार वो सेम नंबर रिपीट होता है एवरी केस में, तो उस सिनेरियो में आप जो नंबर रिपीट हो रहा है वो कितना minimum number of times repeat हो रहा है उसको चेक कीजिए। तो यहाँ जैसे देखिए दो बार ही टू रिपीट हो रहा है, उसके बाद आप एवरी केस में चेक कीजिए कि दो बार टू रिपीट हो रहा है या नहीं। तो यहाँ भी दो बार है, यहाँ भी दो बार है। तो ऐसे करने से आपको hcf को कंपेयर करके निकालने में बहुत इजी होगा। तो इसका hcf फोर है। नेक्स्ट है thirty four, sixty, sixty, thirty eight, sixty four और एटी टू। तो थर्टी एट का पहले प्राइम फैक्टरेशन करेंगे तो थर्टी एट टू के साथ डिविजिबल है, थर्टी एट डिवाइडेड बाय टू करने से टू वन जा टू माइनस करने से वन, फिर एट नीचे आएगा तो टू नाइन जा एटीन माइनस करने से ज़ीरो। तो थर्टी एट डिवाइडेड बाई टू करने से हमें नाइनटीन मिलता है। नाइनटीन एक प्राइम नंबर है, तो प्राइम नंबर हमेशा खुद के साथ ही डिविजिबल होता है। तो नाइनटीन डिवाइडेड बाई नाइनटीन वन, तो थर्टी एट का प्राइम फैक्टरेशन है टू इंटू नाइनटीन। नेक्स्ट है सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर टू के साथ डिविजिबल है, इवन नंबर है सिक्सटी फोर और वंस प्लेस में भी फोर है, इसलिए सिक्सटी फोर टू के साथ डिविजिबल है। हम लोग सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, ये फोर नीचे आएगा, टू टू जा फोर माइनस करने से ज़ीरो, तो थर्टी टू होता है। अभी थर्टी टू टू के साथ डिविजिबल है, डिवाइडेड बाई टू करेंगे, टू वन जा टू माइनस करने से वन, फिर टू नीचे आएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व माइनस करने से ज़ीरो, तो सिक्सटीन। फिर सिक्सटीन टू के साथ डिविजिबल है, सिक्सटीन डिवाइडेड बाई टू एट, फिर एट को टू के साथ डिवाइड करेंगे तो eight divided by two four, four divided by two two, अभी टू डिवाइडेड बाई टू वन, तो two one two three four five six, six times repeat हो रहा है सिक्सटी फोर के प्राइम फैक्टराइजेशन में, तो इसको ऐसे लिखेंगे। नेक्स्ट है एटी टू, एटी टू टू के साथ डिविजिबल है, तो एटी टू को जब हम लोग टू के साथ डिवाइड करते हैं, टू फोर छः एट, फिर ये टू नीचे आएगा, टू वन जा टू, माइनस करने से ज़ीरो, ये ज़ीरो यहाँ पे होगा, तो फोर्टी वन है। अभी फोर्टी वन एक प्राइम नंबर है, तो फोर्टी वन ओनली फोर्टी वन के साथ ही डिविजिबल है, तो forty one divided by forty one one, तो एटी टू का प्राइम फैक्टराइजेशन है टू इंटू फोर्टी वन। तो यहाँ पे मैं सारे प्राइम फैक्टराइजेशन लिख दी हूँ डिफरेंट नंबर्स का। तो यहाँ पे देखिए टू एवरी केस में रिपीट हो रहा है, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि मिनिमम नंबर ऑफ टाइम्स, यानी कि कितने कम बार टू एवरी केस में रिपीट होता है। तो जब हम लोग कंपेयर करते हैं, हम लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे टू एक ही बार रिपीट हो रहा है, फिर ये दोनों से जब कंपेयर करेंगे दोनों केसेस में एक एक बार टू रिपीट हो रहा है, तो ये हमारा कॉमन फैक्टर है। बाकी forty one, nineteen rest of the twos repeat नहीं हो रहे हैं, तो यहाँ पे हमारा कॉमन फैक्टर 38, 64 और 82 का 2 है। तो HCF of 38, 64 and 82 equal to 2। ये हमारा क्वेश्चन नंबर 2 ख़त्म होता है। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में क्वेश्चन नंबर 3 के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करके आप लोगों को दिखाऊंगी। Thank you.